नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल में। तो आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ के Physics का एक चैप्टर है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, इसके बारे में। तो सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा कि कृपया आपके पास अगर जो भी साइंस का बुक है क्लास टेंथ का, उसको लेकर के बैठ जाएं और उसमें से कुछ टॉपिक्स जो इसमें ब्लैक लाइन किया हुआ है उसको ध्यान से देखें तो समझ में आएगा। तो चैप्टर स्टार्ट करते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। तो सबसे पहले लाइट से, तो लाइट होता क्या है? तो लाइट जो है वो एनर्जी का एक फॉर्म है जिसका ज़रूरत हम लोगों को पड़ता है किसी भी चीज़ को देखने के लिए। यानी हमारे चारों तरफ जो भी चीज़ है उसको देखने के लिए लाइट चाहिए, यानी अंधेरे में हम किसी भी चीज़ को देख ही नहीं सकते हैं। और लाइट को डिटेक्ट करने के लिए हमारे पास एक सेंस ऑर्गन है जिसका कि नाम है आई, यानी कि हम अपने आँखों से ही लाइट को देख सकते हैं। यानी कि जो व्यक्ति, अ, अंधे होते हैं वो लाइट को नहीं देख सकते या फिर किसी चीज़ को देख ही नहीं सकते हैं क्योंकि उनके आंखों तक लाइट पहुंच ही नहीं पाता है। और लाइट जो है वो हमें ऐसा शक्ति देता है, हमें ऐसा इनेबल करता है कि किसी भी चीज़ को हम लोग देख पाएँ। तो कैसे देखेंगे? तो दो कंडीशन हो सकता है, या तो जो लाइट है उस सोर्स से आए, मतलब जिस ऑब्जेक्ट को देखना है वो लाइट इमिटिंग ऑब्जेक्ट हो, उसमें से लाइट निकल रहा हो, या फिर कोई और ऑब्जेक्ट है जहाँ पे लाइट आ करके और वो रिफ्लेक्ट होकर के फिर हमारे आंखों तक पहुँच रहा है, तब हम देखेंगे। तो वैसा ऑब्जेक्ट जिसका कि खुद का लाइट हो, वो खुद लाइट अपना इमिट करता है, उसको हम कहते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। जैसे कि हो गया हमारा star, sun, electric bulb, torch light, candle वगैरह, ये सब ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हो गए जिनका कि खुद का लाइट होता है। और वैसे ऑब्जेक्ट जिनका खुद का लाइट नहीं है वो दूसरे के लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं और वो लाइट जब हमारे आंखों तक पहुंचता है तब हम उनको देख पाते हैं, उन ऑब्जेक्ट को हम कहेंगे नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। तो नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट का डेफिनेशन क्या हो जाएगा कि those objects which do not emit light themselves but only reflect the light which falls on them are called non luminous object. तो नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट को हम क्यों देख पाते हैं? क्योंकि लाइट वहां पड़ता है उस ऑब्जेक्ट पे और उसके बाद, और वो लाइट आता कहाँ से है? तो किसी ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से। ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से आया, लाइट उस ऑब्जेक्ट पे पड़ा और वो रिफ्लेक्ट होकर के हमारे आंखों तक पहुंचा। अब जो लाइट का एक प्रॉपर्टी है कि लाइट जो है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, बिल्कुल सीधे, यानी कि अगर उसके रास्ते में कुछ आएगा तो वो वहीं पे रुक जाएगा। तो रुकने का मतलब है कि उसके पीछे उस ऑब्जेक्ट का मतलब जिस जो ऑब्जेक्ट उसको रोकता है तो उसका शैडो बनेगा पीछे, यानी कि उसके आगे अन-, लाइट रहेगा, उजाला रहेगा और उसके पीछे जो है वो अंधेरा हो जाएगा। तो नेचर ऑफ लाइट, तो दो थ्योरी दिया गया है नेचर ऑफ लाइट के लिए। तो लाइट जो है उसको दो थ्योरी से समझा गया है, एक जो है वेव थ्योरी ऑफ लाइट और दूसरा है हमारा पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट। तो वेव थ्योरी ऑफ लाइट के अकॉर्डिंग क्या होता है कि लाइट को माना गया है कि वो जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से बना है, जिसको कि कोई भी मटेरियल मीडियम जरूरत नहीं होता है ट्रैवल करने के लिए। मटेरियल मीडियम मतलब कि ना ही सॉलिड, ना ही लिक्विड, ना ही गैस, यानी कि वो वैक्यूम में भी अगर ये सब नहीं रहे फिर भी वो प्रोपेगेट कर सकता है। तो लाइट जो अगर विजिबल लाइट का देखा जाए वेवलेंथ, तो ये होता है four into ten power minus seven metre से लेकर के eight into eight into ten to power minus seven metre तक, जो कि बहुत छोटा है। और स्पीड ऑफ लाइट वेव जो है वो बहुत हाई है। और अगर वैक्यूम में देखा जाए, यानी कि वहाँ पे निर्वात उसको हिंदी में कहते हैं, अगर वहाँ देखा जाए स्पीड ऑफ लाइट तो three into ten to the power eight metre per second होता है। अब पार्टिकल थ्योरी के हिसाब से तो लाइट जो है वो बना हुआ है बहुत सारे पार्टिकल्स से, जो कि स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है बहुत ही वेरी हाई स्पीड से। और जो पार्टिकल्स है जिससे बना हुआ है लाइट, उस पार्टिकल्स को नाम दिया गया है फोटोन, यानी लाइट जो है वो बहुत छोटे छोटे बहुत सारे फोटोन से बना हुआ है। अब इन दोनों थ्योरी को क्यों कहा गया, तो कुछ जो फेनोमेनन है वो जब तक हम लाइट को वेव नहीं मानेंगे वो प्रूफ हो ही नहीं सकता है, क्योंकि अगर सन से जो लाइट आ रहा है हमारे पास तो बीच में मीडियम नहीं है, यानी एयर भी नहीं है, जो स्पेस है वहाँ एयर भी नहीं है, फिर भी जो लाइट है वो हमारे पास तक पहुँच जाता है, यानी कि उसको कोई भी मटेरियल मीडियम का ज़रूरत नहीं पड़ता है, तो उसको हम वेव मान करके चलेंगे। तो ये हो गया हमारा वेव थ्योरी। और बहुत सारे जो थ्योरी हैं, जैसे कि हमारा जो लाइट है वो रुक जाता है, मतलब अगर, अगर उसके सामने कुछ आए तो उसका इमेज पीछे बन जाता है। तो ये पार्टिकल थ्योरी अगर हम मानेंगे, क्योंकि पार्टिकल ही है, अगर हम उसको किसी चीज़ पर फेंकेंगे, जैसे बॉल ही हो गया तो वो पार्टिकल से बना हुआ है, अगर हम किसी वॉल पे बॉल को फेंकते हैं तो वो फिर बाउंस बैक आ जाता है, तो बाउंस बैक क्योंकि वो पार्टिकल है उस दीवार के आर पार नहीं जा सकता है। लेकिन लाइट जो है अगर वेव माना जाए तो वेव जो है वो क्या करता है कि वो किसी भी मीडियम को, जैसे कि अगर हम मान लें कि जो वेव आ रहा है मोबाइल का जो वेव जो सिग्नल आ रहा है, तो हम अगर किसी बंद कमरे में भी हैं तो वहाँ भी सिग्नल आ जाता है। तो इसको जब हम वेव मानेंगे तो वेव जैसा, क्योंकि बिना मीडियम के भी वो आ गया। अब लाइट जो है उसका ड्यूल नेचर, इसीलिए डबल नेचर कहा गया है कि लाइट जो है उसके पास बोथ वेव भी और पार्टिकल नेचर है। और ये किस पे डिपेंड करता है, तो सिचुएशन पे, यानी किस सिचुएशन में हम उसका यूज कर रहे हैं, कब वो जो है वो पार्टिकल की तरह बिहेव करेगा और कब वो जो है वो वेव की तरह बिहेव करेगा। तो इसीलिए मॉडर्न थ्योरी जो है वो लाइट को क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट से डिफाइन करता है, और इसमें दोनों जो थ्योरी है, वेव थ्योरी और पार्टिकल थ्योरी जो लाइट का, उन दोनों को कंबाइन किया गया है। अब रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होता क्या है, तो जब ये वैसा प्रोसेस है कि लाइट जो आया किसी सरफेस से हिट होने पे, यानी किसी सरफेस पे फॉल हुआ और उसके बाद वो रिवर्स बैक यानी सेंडिंग बैक चला जाए, तो इसी को हम कहते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। तो जो भी ऑब्जेक्ट हाईली पॉलिश्ड हो गया, यानी अच्छे से पॉलिश्ड होगा, उसका सरफेस जो शाइनिंग होगा तो वहां से अधिक से अधिक लाइट रिफ्लेक्ट करेगा, और वैसा ऑब्जेक्ट जहां से लाइट रिफ्लेक्ट कराना है वो अनपॉलिश्ड है या फिर डल सरफेस है, उसका जो सरफेस है उसका खुरदरा है, तो वहां से बहुत कम लाइट रिफ्लेक्ट होगा।
तो हम लोग कह सकते हैं कि अगर शाइनिंग ऑब्जेक्ट है, पॉलिश्ड ऑब्जेक्ट है, तो वहाँ से लाइट जो है वो अच्छे से रिफ्लेक्ट करता है। जैसे कि मिरर का केस, मिरर में है तो लाइट बिल्कुल अच्छे से रिफ्लेक्ट करेगा और वो एक स्ट्रेट लाइन में रिफ्लेक्ट करेगा, वन लाइन में, वन डायरेक्शन में, ना कि चारों डायरेक्शन में स्कैटर कर देगा। वही लेकिन अनपॉलिश्ड सरफेस है, डल सरफेस है, तो वहाँ से जो लाइट है वो चारों डायरेक्शन में, मतलब सभी डायरेक्शन में वो स्प्रेड हो जाता है। तो अब जो हमारा साधारण, अब जो लाइट है वो सबसे ज़्यादा रिफ्लेक्ट किस चीज़ से करता है, तो सिल्वर मेटल जो है वो बेस्ट रिफ्लेक्टर है लाइट का। जब सिल्वर मेटल अच्छे से पॉलिश्ड हो, उसका जो सरफेस है बिल्कुल पॉलिश्ड हो, तो वो करता क्या है कि जो भी लाइट उस पर इमिट होता है वो सारे जितना भी फॉल होता है वो सभी लाइट को रिवर्स बैक, यानी पूरे लाइट को वो रिफ्लेक्ट कर देता है। वो बहुत ही कम या फिर बोला जाए कि नेग्लिजिबल लाइट को एब्जॉर्ब करता है। तो इसीलिए जो हमारा नॉर्मल मिरर होता है उसके पीछे थिन सिल्वर का एक कोटिंग किया जाता है और वो जो सिल्वर है वो एयर से रिएक्ट ना करे, और क्योंकि एयर से रिएक्ट या वाटर से रिएक्ट करके वो क्या करता है कि सिल्वर ऑक्साइड बना देगा एयर से रिएक्ट करके, तो इस कारण से उसके ऊपर एक रेड पेंट का कोटिंग कर दिया जाता है। यानी कि जो भी प्लेन मिरर या फिर जो भी मिरर है उसमें जो रिफ्लेक्शन होता है तो इसी सिल्वर कोटिंग के द्वारा। लेकिन जो सिल्वर मेटल है वो बहुत ही कॉस्टली है, इस कारण अब किया क्या जाता है कि बहुत सारे जो मिरर बन रहे हैं उसमें एल्युमिनियम का थीन लेयर चढ़ा दिया जाता है, क्योंकि एल्युमिनियम भी उसी टाइप का सिल्वर जैसा ही दिखता है, उसी कलर का, और वो भी लाइट को अच्छा रिफ्लेक्ट करता है। तो इसलिए अब एल्युमिनियम का कवर चढ़ाया जा रहा है और उसके ऊपर से रेड पेंट कर दिया जाता है, क्योंकि जो सिल्वर है वो बहुत कॉस्टली है। अब जो हमारा डायग्राम होता है, यानी कि अगर हम रे डायग्राम बनाएं और प्लेन मिरर को अगर हमें शो करना है, तो प्लेन मिरर को अगर शो करना है तो एक स्ट्रेट लाइन से शो करते हैं, और प्लेन मिरर का जो बैक साइड है, यानी कि जो रिफ्लेक्टिंग साइड नहीं है, उसको ऑब्लिक लाइन से, यानी इस तरीके से डैश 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 जो लाइन रहता है वो हमारे प्लेन मिरर का बैक साइड दिखाता है, और फ्रंट जो साइड है उसको हम बस ऐसे ही छोड़ देंगे। और यहाँ जो एम एम डैश जो दिख रहा है इस फिगर में, एम एम डैश, ये हमारा प्लेन मिरर है। तो इस तरीके से हम डायग्राम में प्लेन मिरर को रिप्रेजेंट करते हैं। उसके बाद जो बंडल ऑफ लाइट रे है, यानी कि एक लाइट रे नहीं, बहुत सारा जो लाइट रे आता है उसको हम कहते हैं बीम ऑफ लाइट। तो हम एक लाइट रे को नहीं देखते हैं, जो जहां से भी लाइट रे आते रहता है तो वो बंडल में ही आता है। अब रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट जो है वो प्लेन मिरर से कैसे होगा या फिर प्लेन सरफेस से, तो हम देखेंगे कि जो भी अब होगा क्या, तो इसमें कुछ चीज़ है जो हमें समझना है कि क्या-क्या होता है। तो जो लाइट जो फॉल करेगा मिरर पे, उस लाइट रे को हम कहेंगे इंसिडेंट रे, और जिस पॉइंट पे वो फॉल करेगा उस पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। और जो लाइट रे वहाँ फॉल होने के बाद जो रिफ्लेक्ट होकर के वापस चला जाएगा, जो रे, उस रे को हम कहेंगे रिफ्लेक्टेड रे। और जिस पॉइंट पे वो इंसिडेंस हुआ है लाइट लाइट का जो रे इंसिडेंस हुआ है, वहाँ से अगर एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि मिरर के परपेंडिकुलर हो, तो उस लाइन को हम कहेंगे नॉर्मल। और नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में बनने वाले एंगल को हम कहेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस, और उस नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच वाले एंगल को हम कहेंगे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। और एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो होता है वो हमेशा इक्वल होता है। अब कुछ लॉज हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के, वो हम जानेंगे। तो फर्स्ट लॉ क्या है कि इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल, ये तीनों का तीनों, यानी कि पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे तीनों आता है और तीनों एक ही प्लेन में हो, यानी अगर हम एक सीट ऑफ पेपर ले लें तो उसी पेपर के सीट पे होगा एक ही प्लेन में, ना कि दूसरे प्लेन में जाएगा। उसके बाद जो सेकेंड लॉ है कि सेकेंड लॉ के हिसाब से कि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो एंगल ऑफ इंसिडेंस के इक्वल होता है। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस को हम कैसे शो करते हैं, तो एंगल आई से, और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन को एंगल are से। जैसे कि यहाँ पे फिगर में देख भी सकते हैं कि एंगल ऑफ इंसिडेंस 35 डिग्री है, एंगल ऑफ इंसिडेंस किसके किसके बीच बन रहा है, तो ओ ए रे है और ओ एन जो है वो नॉर्मल है, तो इनके बीच में एंगल आई बन रहा है 35 डिग्री, तो उसी तरीके से रिफ्लेक्टेड रे भी 35 डिग्री का है, दोनों केस में, दोनों में हम देख सकते हैं। तो अब क्या होगा कि लाइट रे जो है वो अगर नॉर्मली फॉल करे, यानी कि प्रिंसिपल जो हमारा नॉर्मल है उसके अलोंग अगर लाइट रे फॉल करे तो वो वापस चला जाएगा उसी रास्ते से, मतलब जैसे आएगा वो ऐसे ही। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पे जीरो डिग्री का था तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी जीरो होगा। तो यहाँ फिगर में देख सकते हैं कि जो नॉर्मल के अलोंग आया इंसिडेंट रे वो रिफ्लेक्टेड रे उसी के अलोंग चला गया। तो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो सभी तरीके के मिरर्स पे अप्लाई होता है, वो प्लेन मिरर रहे या फिर स्फेरिकल मिरर रहे। तो स्फेरिकल मिरर को भी पढ़ना है, इसमें दो टाइप के स्फेरिकल मिरर है, कनकेव मिरर और कन्वेक्स मिरर। तो अब रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। तो जब रेगुलर रिफ्लेक्शन कब होगा, जब parallel beam of light incident करेगा और वो फिर से रिफ्लेक्ट होकर के एक ही डायरेक्शन में चला जाए, यानी कि एक डायरेक्शन से आया और फिर एक ही डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट होकर के चला गया। और ऐसा कब होता है, तो जब हमारा जो सरफेस है रिफ्लेक्टेड सरफेस वो रेगुलर हो, स्मूथ हो, तभी होगा। तो प्लेन मिरर जो है वो हाईली पॉलिश्ड हो मेटल सरफेस का, या फिर मेटल सरफेस का हाईली पॉलिश्ड हो या फिर प्लेन मिरर हो, तो उसमें रेगुलर रिफ्लेक्शन हमें देखने को मिलेगा। तो रेगुलर रिफ्लेक्शन जो है लाइट का प्लेन मिरर में प्रोड्यूस होता है। अब रेगुलर रिफ्लेक्शन जो है वो स्मूथ सरफेस से होता है। तो जैसे होगा क्या कि जितने भी पार्टिकल्स हैं जिस जो रिफ्लेक्ट जो हमारा रिफ्लेक्टिंग सरफेस है जहाँ से रिफ्लेक्ट हो रहा है, तो उसके जितने भी पार्टिकल्स हैं वो सब सेम साइज के रहेंगे और सेम मतलब रहेंगे, वो इधर उधर मतलब चेंज उनका नहीं रहेगा सरफेस क्योंकि स्मूथ है तो इसी कारण से जो लाइट रे रिफ्लेक्ट होगा वो सेम डायरेक्शन में होगा। लेकिन अगर इरेगुलर हमें देखना है या फिर डिफ्यूज रिफ्लेक्शन देखना है तो जब हमारा जो सरफेस होगा वो रफ सरफेस होगा, यानी कि कोई टेबल हो गया या फिर चेयर हो गया जहाँ से रिफ्लेक्शन होना है तो वहाँ हर एक पार्टिकल जो है उसका जो अलाइनमेंट है वो अलग अलग है, यानी दूसरे दूसरे साइड में है। तो होगा क्या कि जो इंसिडेंट होगा लाइट तो जिस पार्टिकल्स पे फॉल हुआ उस, उसके अलोंग वो रिफ्लेक्टेड हो जाएगा। तो इस कारण से जो हमारा लाइट है वो रिफ्लेक्ट होकर के स्कैटर हो जाएगा, इधर उधर फैल जाएगा, तो उसी को हम कहते हैं डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन है, अगर सीट ऑफ पेपर से देखा जाए तो पेपर के सीट से भी डिफ्यूज रिफ्लेक्शन होता है। और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन है वो रफ सरफेस से ही होगा। तो यहाँ ऐसा नहीं कि यहाँ फेलुअर हो गया, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो फेल कर गया, तो फेल नहीं किया है, उस छोटे से जिस पॉइंट से वो रिफ्लेक्ट कर रहा है उस पॉइंट को हम कंसीडर करेंगे और वहाँ अगर हम नॉर्मल ड्रॉ करते हैं तो वहाँ भी एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो इक्वल होगा। तो बहुत सारे ऑब्जेक्ट जो हम अपने चारों तरफ देखते हैं वो इरेगुलर रिफ्लेक्शन यानी डिफ्यूज रिफ्लेक्शन ही हमें शो करता है और वो लाइट को सारे डायरेक्शन में स्कैटर कर देता है। अब ऑब्जेक्ट क्या होता है और इमेज क्या होता है, तो कोई भी चीज़ जहां से लाइट रे आ रहा हो या तो रिफ्लेक्टेड होकर के या फिर उसका खुद का लाइट रे हो, उसे हम कहते हैं ऑब्जेक्ट। जैसे कि बल्ब हो गया, कैंडल हो गया, टेबल हो गया, चेयर हो गया, मतलब जो भी चीज़ हमारा फेस हो गया जहां से लाइट रे हमारे आंखों तक पहुंचे, तो हमारा फेस कैसे आंखों तक पहुंचेगा, तो अगर हम मिरर में देखेंगे तो, तो ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट। और इमेज जो है वो ऑप्टिकल अपीयरेंस, जब लाइट रे किसी भी ऑब्जेक्ट से आ रहा है और मिरर के से होकर के वो रिफ्लेक्ट करे या फिर लेंस से होकर के वो रिफ्रैक्ट करे और हमें अपीयर हो कहीं पे मीट करते हुए, यानी उसका ऑप्टिकल अपीयरेंस हमें दिखे, उसी को हम कहते हैं इमेज। तो जब हम मिरर में देखेंगे तो हम अपने फेस को देखते हैं उसमें, तो ये हो गया हमारा इमेज का। और जब हम सिनेमा हॉल में मूवी देखते हैं तो वो भी इमेज है एक्टर और एक्ट्रेस का सिनेमा स्क्रीन पे। अब जो इमेज का टाइप है वो दो टाइप का, रियल इमेज और वर्चुअल इमेज। तो रियल इमेज क्या होता है और वर्चुअल इमेज, तो इमेज जिसको कि हम लोग स्क्रीन पे प्राप्त कर सकते हैं, यानी किसी भी स्क्रीन पे वो आ सकता है, उसको हम कहेंगे रियल इमेज। जैसे कि सिनेमा स्क्रीन पे, यानी सिनेमा का जो पर्दा होता है उस पर जो हमारा इमेज फॉर्म होता है वो रियल इमेज होता है। और वैसा इमेज जिसको कि हम लोग स्क्रीन पे प्राप्त नहीं कर सकते हैं, किसी भी पर्दा पे प्राप्त नहीं कर सकते हैं, उसको हम वर्चुअल इमेज कहते हैं। जैसे कि हम ये वर्चुअल इमेज जो है वो किसी भी मिरर में अगर हम देख रहे हैं या फिर किसी लेंस के द्वारा भी वर्चुअल इमेज फॉर्म हो सकता है। लेकिन जो लेंस, जो हमारा रियल इमेज होगा वो प्लेन मिरर से कभी भी फॉर्म नहीं होगा। तो वर्चुअल इमेज जो है वो जस्ट इल्यूशन है, यानी कि वो हमें कहीं भी पर्दा पे प्राप्त नहीं हो सकता है। अब formation of image plane mirror के द्वारा हम समझेंगे तो प्लेन मिरर के द्वारा फॉर्मेशन ऑफ इमेज हुआ तो जब ऑब्जेक्ट जो है वो अगर कोई पॉइंट ऑब्जेक्ट है तो यहाँ से दो हम रे पॉइंट ऑब्जेक्ट से आया और दोनों जो है उसको जब हम बैकवर्ड ले गए, यानी मिरर के पीछे जब हम ले जाते हैं तो वो जिस पॉइंट पे अपीयर टू मीट होता है, यानी कि यहाँ पे आई पॉइंट पे वो अपीयर हो रहा है कि मीट हो रहा है, तो वहीं पे हमारा पॉइंट इमेज बनेगा। तो क्योंकि ऑब्जेक्ट पॉइंट था तो इमेज भी पॉइंट होगा। तो इस तरीके से फॉर्मेशन ऑफ इमेज होता है। अब यहाँ इसका प्रॉपर्टी क्या है कि प्लेन मिरर का, तो जो भी हमारा इमेज बना वो हम लोग स्क्रीन पे प्राप्त नहीं कर सकते हैं और वर्चुअल इमेज है, यानी कि वर्चुअल होगा। और एक तरीके से अगर और भी हम पढ़ें इसके बारे में, प्लेन मिरर के बारे में, तो इमेज का जो साइज होगा वो सेम साइज होगा ऑब्जेक्ट का और सेम डिस्टेंस पे होगा, यानी कि ऑब्जेक्ट जो है वो मिरर से जितने दूरी पे है आगे में जो हमारा इमेज बनेगा वो मिरर के उतना ही दूरी पे पीछे बनेगा। अगर कोई एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट है, यानी कि थोड़ा सा बड़ा पॉइंट ऑब्जेक्ट अगर नहीं लेते हैं तो उसका कैसे बनेगा, तो जैसे कि यहाँ पे एक एरो ले लिए, तो इसमें से हम क्या किए हैं कि लाइट रे लिए हैं, तो एक जो है वो हमारा परपेंडिकुलर टू द मिरर गया, AC AC light ray perpendicular to the mirror गया और उसको पीछे तक हम एक्सटेंड किए, यानी मिरर के पीछे तक एक्सटेंड किए। उसके बाद एक जो है और लाइट रे वो इंसिडेंट हो रहा है, यानी कि ए डी दूसरा इंसिडेंट हो रहा है और वो फिर रिफ्लेक्टेड होकर के डी जा रहा है। तो जब डी जो रिफ्लेक्टेड है उसको जब हम पीछे ले जाते हैं तो पहले जो हमारा ए सी एक्सटेंड हुआ था और जब डी, तो वो एक पॉइंट पे मिला जो पॉइंट हमारा ए डैश था, और उसी तरीके से हम नीचे भी बी पॉइंट से भी करेंगे तो यहाँ बी डैश पे मिलेगा। तो जो पीछे हमारा जो इमेज फॉर्मेशन हुआ वो ए डैश बी डैश जो है वो इमेज है और ए बी जो है वो ऑब्जेक्ट है। ये प्लेन मिरर में इमेज फॉर्मेशन है। तो यहाँ जो नेचर ऑफ इमेज जो है वो फॉर्म हुआ है प्लेन मिरर का, वो वर्चुअल और इरेक्ट मतलब सीधा है और वर्चुअल मतलब कि उसके पीछे है, और सेम साइज है ऑब्जेक्ट के सेम साइज है और मिरर से जितना डिस्टेंस पे हमारा ऑब्जेक्ट था उतना ही डिस्टेंस पे इमेज भी है। अब प्लेन मिरर का जो इमेज फॉर्मेशन होगा उसका पोजीशन तो हम लोग जान ही गए कि वो फ्रंट क्या होगा कि सेम डिस्टेंस पे होगा और जितने दूरी पे ऑब्जेक्ट रहेगा उतना ही। अब जो एक दूसरा पॉइंट है वो लेटरल इन्वर्जन। तो लेटरल इन्वर्जन होता क्या है, तो अगर हम प्लेन मिरर में देखें तो राइट साइड हमारा बॉडी का है वो मिरर में हमें लेफ्ट साइड दिखता है, जबकि लेफ्ट साइड जो है वो राइट साइड दिखता है। और यदि हम राइट हैंड से अगर लिखें और अगर वही हम देखें किसी में तो मिरर में, तो हमें लगेगा कि लेफ्ट हैंड से लिख रहे हैं। तो यही जो चेंज है साइड का, यानी ऑब्जेक्ट के साइड का और मिरर इमेज के साइड का जो चेंजिंग है, इसी को हम कहते हैं लेटरल इन्वर्जन। और इस तरीके से देखिए कि अगर हम रेड लिख करके और मिरर के सामने करते हैं तो किस तरीके से लेटरली वो इन्वर्टेड होगा, यानी साइड वे भी वो अलग हो जाएगा, यानी कि डी जो आर जो था वो पहले था, अब आर जो है वो पीछे हो गया अगर साइड वे। तो ये फिनोमेना जो है लेटरल इन्वर्जन का वो रिफ्लेक्शन के कारण होता है, यानी लाइट के रिफ्लेक्शन के कारण। और जो इमेज फॉर्म होगा वो लेटरली इन्वर्टेड होगा हमारे प्लेन मिरर में और साइड में रिवर्स्ड भी होगा विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट, अगर ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो। इसी का यूज किया जाता है एंबुलेंस में। तो एंबुलेंस में देखे होंगे या फिर बहुत सारा स्कूल वाहन है, उसके आगे जो लिखा हुआ रहता है, जब स्कूल वाहन लिखा हुआ है या फिर एंबुलेंस लिखा हुआ है, वो उल्टा लिखा हुआ रहता है, यानी लेटरली इन्वर्टेड लिखा हुआ रहता है, ताकि कोई भी जो आगे उसके चलने वाले जो व्हीकल जो चला रहे हैं वो अपने रियर व्यू इमेज मिरर में अगर देखें, यानी साइड मिरर में अगर देखें, तो उन्हें जो लिखा हुआ है वो लेटरली इन्वर्टेड ना दिखे बल्कि सीधा दिखे, तो वो समझ जाएँ कि हाँ ये कौन सा गाड़ी है, तो वो उसको साइड दे देंगे। तो इसीलिए वो उल्टा लिखा हुआ रहता है। अब इमेज जो फॉर्म बने होगा प्लेन मिरर में वो वर्चुअल होगा और उसको स्क्रीन पे कभी भी हम प्राप्त नहीं कर सकते हैं, इरेक्ट होगा और सेम साइड होगा, यानी अप भी होगा ऑब्जेक्ट के हिसाब से, सेम साइज का भी होगा और सेम डिस्टेंस पे होगा, जितना बिहाइंड द मिरर होगा उतना ही फ्रंट ऑफ द मिरर होगा हमारा ऑब्जेक्ट, और लेटरली इन्वर्टेड होगा यानी साइड वे रिवर्स्ड। अब प्लेन मिरर का यूज हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं, तो खुद को देखने के लिए ड्रेसिंग टेबल में, बाथरूम में लगा हुआ रहता है और बहुत सारे ज्वेलरी शॉप में भी लगाया हुआ रहता है प्लेन मिरर, ताकि जो शॉप है वो हमें बड़ा दिखे और लगे ऐसा कि उसमें बहुत सारा ज्वेलरी रखा हुआ है। प्लेन मिरर को जो है वो ब्लाइंड टर्न, यानी रोड पे कहीं टर्न रहता है, अचानक जो मोड़ रहता है तो वहाँ भी प्लेन मिरर लगाया हुआ रहता है, ताकि दूसरे साइड से आने वाले जो ड्राइवर्स हैं उनको दिख जाए कि हाँ उस साइड से कोई व्हीकल्स आ रहा है या नहीं, जिसके कारण एक्सीडेंट जो है उसको रोका जा सकता है। और प्लेन मिरर का यूज हम लोग पेरिस्कोप में भी करते हैं। तो इन सबसे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स हैं जो कि बन जाएगा, बस इमेज डिस्टेंस दे दिया है, कहीं पे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे दिया है और दूसरा फाइंड करना है। तो ये सारे क्वेश्चंस हैं जिसको कि सॉल्व कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो क्या है कि reflection of light from curve surface या स्फेरिकल मिरर। स्फेरिकल मिरर से रिफ्लेक्शन किस तरीके से होता है, तो जब parallel beam of light ray fall करेगा प्लेन मिरर पे तो ये पैरेलल बीम ही रिफ्लेक्ट हो जाता है, जबकि स्फेरिकल मिरर में ऐसा नहीं होता है, या तो वो कन्वर्ज होगा पैरेलल बीम ऑफ लाइट या फिर डाइवर्ज होगा। कन्वर्ज मतलब एक जगह आकर के मिलेगा और डाइवर्ज मतलब वो दूर हो जाएगा। अब इसमें दो केस होता है, एक तो कनकेव मिरर और दूसरा कन्वेक्स मिरर। अब स्फेरिकल मिरर है क्या कि ये एक हॉलो स्फीयर ऑफ ग्लास है, यानी कि खोखला ग्लास है, इसका या तो इनर पार्ट जो है वो रिफ्लेक्टिंग होगा या फिर आउटर पार्ट होगा। तो अब इसमें कनकेव मिरर है क्या, तो एक ऐसा स्फेरिकल मिरर है जिसमें रिफ्लेक्शन जो है वो बेंटिन सरफेस से होता है, यानी कनकेव सरफेस, यानी कि अगर हम स्पून का देखें तो स्पून का जो अंदर वाला पार्ट है जिससे कि हम कुछ उठाते हैं तो वो वाला पार्ट जो है वो कन्वेक्स सरफेस होता है। तो कन्वेक्स सरफेस हो गया। अब यहाँ पे हम कन्वेक्स सरफेस देख सकते हैं कि जो ऊपर का पार्ट है वो सिल्वर कोटिंग रहता है, सिल्वर पेंटिंग रहता है, और अंदर वाला पार्ट है वहाँ से रिफ्लेक्शन होता है। तो ये हो गया हमारा कनकेव। और कन्वेक्स मिरर जो है वो वैसा भी मिरर जिसके कि आउटर साइड से रिफ्लेक्शन हो तो उसको हम कहते हैं कन्वेक्स मिरर। तो कन्वेक्स मिरर में जो इनर पार्ट है वो सिल्वर कोटिंग रहता है और प्रोटेक्टेड किया रहता है पेंट से।
तो ये हो गया कन्वेक्स मिरर और कनकेव मिरर को हम लोग देख करके पहचान जाएँगे अगर वो स्फेरिकल शेप में हो। अब स्फेरिकल मिरर जो है वो कनकेव या कन्वेक्स हो सकता है और ये भी लाइट रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट पे वर्क करता है। अब हमें जानना है सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, radius of curvature, pole, principal axis of spherical mirror, ये क्या क्या होता है, तो ये हम जानेंगे। तो फिगर से देख सकते हैं कि फिगर में हमें दिख रहा है कि ये जो है हमारा स्फेरिकल मिरर, ये कनकेव मिरर है, तो ये एक स्फीयर का पार्ट है और स्फीयर अगर है तो उसका एक सेंटर तो जरूर होगा। तो जो सेंटर स्फीयर का होता है वही होता है उस मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर। और उस सेंटर ऑफ कर्वेचर से होते हुए एक लाइन को अगर हम पास करेंगे तो यहाँ जो एक्स वाई लाइन दिख रहा है इसी को हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, और वो लाइन जिस पॉइंट पे हमारे मिरर पे मीट करेगा उस पॉइंट को हम कहेंगे पोल। और सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच का जो डिस्टेंस है उसी को हम कहेंगे रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो यहाँ एम एम डैश जो है वो है हमारा कनकेव मिरर, और सेम इसी टाइप का केस जो है वो हमारे कन्वेक्स मिरर में भी होता है। यहाँ भी हॉलो स्फीयर है और यहाँ भी सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, रेडियस ऑफ कर्वेचर, पोल होगा और प्रिंसिपल एक्सिस होगा। तो ये हो गया हमारा कनकेव मिरर और कन्वेक्स मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर, पोल और प्रिंसिपल एक्सिस। उसके बाद अगर जो स्ट्रेट लाइन है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर तो हम लोग जान ही गए, प्रिंसिपल एक्सिस के बारे में भी जान गए और सब। अब प्रिंसिपल फोकस और फोकल लेंथ क्या होता है किसी भी कनकेव मिरर का, तो प्रिंसिपल फोकस को हम लोग कैसे ऑब्टेन करेंगे, कैसे पता चलेगा? तो जब भी आ, कोई भी लाइट रे, बहुत सारे अगर लाइट रे पैरेलल आ रहे हैं प्रिंसिपल एक्सिस से, तो वो जहाँ पे वो मीट करेगा, जिस पॉइंट पे प्रिंसिपल एक्सिस के जिस पॉइंट पे वो मीट करेगा उसी को हम कहेंगे उस मिरर का फोकस, और पोल और उस फोकस के बीच का जो लेंथ होगा वही होगा फोकल लेंथ। अब एक चीज और यहाँ से एक रिलेशन आएगा कि सेंटर ऑफ कर्वेचर का जो लेंथ है पोल से वो ट्वाइस लेंथ होता है फोकल लेंथ के दुगना के बराबर, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर का जो लेंथ है वो फोकल लेंथ का डबल होगा। तो यहाँ से ये समझ में आ गया। अब जो कनकेव मिरर है अब उसको हम कैसे देखेंगे कि वो फोकस पे मिलता है, तो एक सिंपल एग्जांपल है, अगर हम कनकेव मिरर को ले लेते हैं और सन से जो लाइट रे आ रहा है तो वो क्या होगा कि कनकेव मिरर में लाइट रे कन्वर्ज होगा कहाँ पे, फोकस पे। तो अगर उसके फोकस के डिस्टेंस पे अगर हम कोई पेपर रखते हैं तो थोड़ी देर में होगा क्या कि सनलाइट जो है वो इन्फिनिटी से आ रहा है और वो एक पॉइंट पे इमेज बनाएगा, तो वो पेपर को जलाना शुरू कर देगा, यानी कि फोकस पे बहुत सारा हीट आकर के इकट्ठा हो जा रहा है। उसके बाद प्रिंसिपल फोकस और फोकल लेंथ कन्वेक्स मिरर का, तो इसमें भी क्या करना है कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रे लाना है, लेकिन ये रिफ्लेक्ट होकर के डाइवर्ज हो जाएगा, दूसरे बहुत दूर दूर तक फैल जाएगा। तो ये डाइवर्ज होगा तो यहाँ पे फोकस हम कैसे ऑब्टेन करेंगे, तो जो डाइवर्जिंग जो रे है उसको जब हम एक जगह मीट करेंगे तो बिहाइंड द मिरर जिस पॉइंट पे वो मीट करेगा वही हो जाएगा उस मिरर का फोकस, यानी कन्वेक्स मिरर का फोकस, और इसमें भी पोल और फोकस के बीच का जो लेंथ है वो फोकल लेंथ के बराबर होगा, और यहाँ भी जो सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल का जो लेंथ है वो फोकस, फोकल लेंथ के ट्वाइस होगा। तो अब यहाँ से एक रिलेशन क्या निकल के आता है सेंटर ऑफ कर्वेचर और focal length of spherical mirror के बीच में, कि फोकस जो होता है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर के हाफ होता है, यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर हम उसको कह सकते हैं, क्योंकि वो कर्वेचर है, स्फेरिकल मिरर है, उसका रेडियस के बराबर ही है। तो F is equals to R by two होता है। अब यहाँ से कुछ जो न्यूमेरिकल्स हैं वो हम एफ फाइंड करना है या फिर आर फाइंड करना है, उसको हम फाइंड कर सकते हैं उस फार्मूले से। अब इमेज फॉर्म जो होगा कनकेव मिरर में, तो कौन कौन से रूल को अप्लाई करके हम इमेज को, इमेज फॉर्मेशन का जो डायग्राम है वो बनाएंगे। तो फर्स्ट जो रूल है, मतलब अब इमेज फॉर्मेशन के लिए कम से कम हमें दो रे का जरूरत होता है, दो रे तो बनाना ही है। तो इसमें से किसी भी दो रूल का जो वहां पे अप्लाई हो रहा है उन दो रूल का फॉलो करेंगे तो हमारा इमेज फॉर्मेशन हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या होता है, इसको हमें ध्यान रखना है कि कोई भी रे ऑफ लाइट अगर पैरेलल हो प्रिंसिपल एक्सिस से किसी भी कनकेव मिरर में, तो वो रिफ्लेक्शन के बाद मिरर के फोकस से ही पास करेगा। तो ये तो हो गया फर्स्ट, जैसा कि फिगर में आप लोग देख सकते हैं कि पैरेलल रे आ रहा है तो वो फोकस से पास कर रहा है। उसके बाद जो भी रे ऑफ लाइट अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर के पास करे कनकेव मिरर में, तो वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगा सेम पाथ पे। जैसे कि अगर प्लेन मिरर का केस देख रहे थे तो जो नॉर्मल के अलॉन्ग आ रहा था वो वापस चला जा रहा था, तो उसी तरीके से यहाँ जो सेंटर ऑफ कर्वेचर के अलोंग आएगा वो वापस उसी रास्ते से चला जाएगा। तो ये दूसरा हो गया, इन दोनों रे का हम लोग यूज कर सकते हैं। उसके बाद जो थर्ड रूल है कि कोई भी रे ऑफ लाइट जो फोकस से होकर के गुजरेगा वो parallel to the principal axis होकर के रिफ्लेक्ट होकर के चला जाएगा आफ्टर रिफ्लेक्शन। और कोई भी रे ऑफ लाइट जो है अगर वो पोल पे इंसिडेंट होगा तो वो सेम एंगल बना करके, यानी प्रिंसिपल एक्सिस से सेम एंगल बना करके रिफ्लेक्टेड हो जाएगा, यानी कि यहाँ भी एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है वो एंगल ऑफ इंसिडेंस के बराबर होगा। कब? जब वो प्रिंसिपल पोल पे इंसिडेंट हो रहा है। तो, तो इन चार रूल का यूज करके हम लोग इमेज फॉर्मेशन करेंगे। तो इन चार में से किसी भी दो का यूज करना है जो हाँ, जो वहाँ पे अप्लीकेबल हो। तो कौन-कौन सा कंडीशन है कनकेव मिरर का जिसमें कि हम इमेज फॉर्मेशन कर सकते हैं? तो पहला कंडीशन है कि जो हमारा ऑब्जेक्ट हो वो पोल और फोकस के बीच में हो, दूसरा फोकस पे रखना है, तीसरे में हमें फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में रखना है, फोर्थ जो कंडीशन है उसमें सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखना है, फिफ्थ कंडीशन में beyond the centre of curvature रखना है, और सिक्स्थ जो कंडीशन है उसमें इन्फिनिटी पे रखना है, यानी फार बहुत दूर पे रखना है हमें ऑब्जेक्ट को। तो कहाँ पे इमेज फॉर्मेशन होता है, तो एक एक करके हम सबको देखेंगे। तो फर्स्ट जो है वो हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो फोकस और पोल के बीच में है। तो जब ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में रहेगा तो यहाँ भी हम दो रे ऑफ लाइट ले लिए हैं, एक जो है वो parallel to the principal axis है और दूसरा जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर के पास कर रहा है। तो ये जो है वो दूर जा रहा है, यानी कि डाइवर्ज अगर देखा जाए तो डाइवर्ज हो रहा है। तो ये मिलेगा कहाँ? तो इसको जब हम बिहाइंड द मिरर अगर ले जाते हैं, जो हमारा रिफ्लेक्टेड रे है, तो वो एक पॉइंट पे जा करके मिलेगा जहाँ पे, जहाँ की हमारा ए डैश बी डैश जो है वो इमेज फॉर्म हो रहा है। तो यहाँ कनकेव मिरर जब हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो कहाँ हो, तो पोल और फोकस के बीच में हो, तो इस केस में हमारा जो इमेज बनता है उसका क्या कैसा नेचर होगा, तो इसके नेचर के बारे में जानेंगे। तो इसका जो नेचर है वो बिहाइंड द मिरर, यानी ऑब्जेक्ट जो बनेगा वो मिरर के पीछे बनेगा और ऑब्जेक्ट से लार्जर होगा, यानी लार्जर देन ऑब्जेक्ट, वर्चुअल और इरेक्ट। वर्चुअल यानी कि वो पीछे बन रहा है, उसको हम स्क्रीन पे ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं, और इरेक्ट मतलब कि सीधा, तो वो सीधा रहेगा, यानी प्रिंसिपल एक्सिस के एबव ही रहेगा। तो यहाँ तो हो गया फर्स्ट केस। अब इसका यूज हम लोग करते हैं कनकेव मिरर का मैग्नीफाइंग ऑब्जेक्ट में, यानी किसी भी ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाई करने में तो बहुत ही नज़दीक रखते हैं मिरर से, तो ये मैग्नीफाई हो जाता है, यानी बड़ा हो जाता है। अब सेकंड जो केस है, तो जब हम अपना ऑब्जेक्ट को कहाँ रखें, फोकस पे, तो यहाँ भी दो रे ऑफ लाइट लिए, एक सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर के पास कर रहा है, दूसरा parallel to the principal axis है। तो देख रहे हैं कि आफ्टर रिफ्लेक्शन जो, अम, हमारा जो रिफ्लेक्टेड रे है वो पैरेलल जा रहा है, या तो हम पीछे ले जाएं या फिर आगे ले जाएं तो वह पैरेलल जा रहा है। तो पैरेलल लाइट ऑफ रे कहाँ जाके मीट करेगा, तो इन्फिनिटी पे। तो इसलिए जो हमारा इमेज फॉर्मेशन होगा वो इन्फिनिटी पे, यानी कितने दूरी पे होगा वो हम नहीं जानते हैं। अब इस केस में जो नेचर ऑफ इमेज होगा तो वो होगा क्या कि जो इमेज फॉर्मेशन होगा वो इन्फिनिटी पे होगा, इमेज जो बनेगा वो रियल और इन्वर्टेड बनेगा, क्योंकि फ्रंट ऑफ द मिरर बन रहा है तो रियल होगा, और इन्वर्टेड, इन्वर्टेड क्योंकि बिलो द प्रिंसिपल एक्सिस है, और उसके बाद हाईली मैग्नीफाइड यानी ऑब्जेक्ट कंपेरिजन में बहुत बड़ा होगा। तो यहाँ हो गया। अब इसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं, तो टॉर्च में हम लोग देखे होंगे कि एक सरफेस रहता है, शाइनिंग सरफेस, तो यहाँ जो बल्ब रहता है टॉर्च का वो फोकस पे रहता है, और जब हम टॉर्च को ग्लो मतलब उसके ऑन करते हैं तो वो पैरेलल बीम ऑफ लाइट, बहुत तेज बीम ऑफ लाइट, अ, उसमें से निकलता है। और अगर वही हम जो शाइनिंग सरफेस है यानी कन्वेक्स रिफ्लेक्टर जो टॉर्च में लगा हुआ रहता है, अगर उसको हम निकाल दें तो उतना लाइट रे प्रोड्यूस वो टॉर्च हमारा नहीं करता है। तो इसका यूज हम लोग करते हैं जब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है, तो फोकस पे। अब थर्ड जो केस है जिसमें कि ऑब्जेक्ट जो है वो फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में है, तो यहाँ भी दो रे लेना है और उससे इमेज फॉर्मेशन होगा। तो एक रे जो है वो parallel to the principal axis और दूसरा सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर के पास कर रहा है। और आफ्टर रिफ्लेक्शन ये मिलेगा कहाँ, तो एक पॉइंट जो है वो beyond the centre of curvature है, वहाँ पे जाकर के ये दोनों मिल रहा है और बिलो द प्रिंसिपल एक्सिस। तो इसका नेचर क्या होगा कि जो इमेज हमारा बनेगा वो beyond the centre of curvature यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे होगा, रियल होगा और इन्वर्टेड होगा। इन्वर्टेड, इन्वर्टेड क्योंकि ये नीचे बन रहा है और रियल क्योंकि इसको हम स्क्रीन पे ऑब्टेन कर सकते हैं, और ऑब्जेक्ट के साइज से ये बड़ा बनेगा, जैसे कि इमेज में हम लोग ये जो डायग्राम था उसमें देख चुके हैं। उसके बाद जब जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ रखा हुआ है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जब हमारा ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो इसमें क्या होगा कि इसमें भी हम दो रे ऑफ लाइट लेंगे, एक जो है वो हमारा फोकस से होकर के पास करेगा और दूसरा parallel to the principal axis होगा। और जब ये मीट करेगा तो हम देखेंगे कि सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही आकर के दोनों रिफ्लेक्टेड रे मीट किया। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे आकर के मीट किया तो ऊपर हमारा ऑब्जेक्ट बन रहा है और नीचे इमेज। अब इसका प्रॉपर्टी क्या होगा कि जो हमारा इमेज है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बना, रियल और इन्वर्टेड, यानी कि रियल बना और इन्वर्टेड क्योंकि उल्टा है, बिलो द प्रिंसिपल एक्सिस है, और सेम साइज यानी ऑब्जेक्ट का जितना साइज होगा उतना ही साइज का बनेगा जब हम ऑब्जेक्ट को कहाँ रखें तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, यानी कि उस जो कर्वेचर है, जो स्फेयर, स्फेयर है उसके रेडियस पे हम जब रखेंगे तो इस टाइप का कंडीशन होगा। अब फिर जो हमारा कंडीशन है, जब जो हम ऑब्जेक्ट रख रहे हैं वो beyond the centre of curvature यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर से पीछे, तो होगा क्या, यहाँ भी दो रे, दो रे लेना है, एक सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर के पास करते हुए और एक parallel to the principal axis. तो ये जो दोनों रे है वो आफ्टर रिफ्लेक्शन आकर के मिलेगा कहाँ, तो ये मिलता है सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में। तो यहाँ जो प्रॉपर्टी होगा हमारा इमेज फॉर्मेशन का वो क्या होगा कि बिटवीन द इमेज जो बनेगा वो between the focus and centre of curvature real होगा और इन्वर्टेड होगा, क्योंकि नीचे बन रहा है, रियल है, स्क्रीन पे हम लोग प्राप्त कर सकते हैं, और ऑब्जेक्ट से स्मॉलर साइज होगा इसका, यानी डिमिनिश्ड होगा। अब सिक्स जो केस है, जब हम ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखते हैं, यानी कि सन मान लें कि सन जो है हमसे बहुत अनंत दूरी पे है, तो अगर वहाँ पे रखते हैं तो पैरेलल, अ, जो रे है वो आएगा वहाँ से, एक को हम पास करते हैं पोल से और दूसरा एक दूसरे जगह से, और आफ्टर रिफ्लेक्शन ये जो है वो आकर के मिलेगा कहाँ, फोकस पे। तो इसका नेचर कैसा होगा, तो इमेज फॉर्मेशन जो हो रहा है वो फोकस पे हो रहा है, जो इमेज है वो रियल और इन्वर्टेड है और much smaller than the object है, यानी कि बहुत छोटा। तो हम लोगों ने देखा कि कनकेव मिरर से जो इमेज फॉर्मेशन हो रहा है, बस एक ही केस ऐसा था जिसमें कि जो इमेज हमारा बना वो वर्चुअल और इरेक्ट बना, लेकिन बाकी जितना भी केस था सब में रियल और इन्वर्टेड बना, और जिसको कि हम स्क्रीन पे ऑब्टेंड कर सकते हैं। तो यहाँ कनकेव मिरर का इमेज फॉर्मेशन हो गया। अब कनकेव मिरर जो है उसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं, यानी कि ये जो हमारा फोकस वाला है उसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं, तो डॉक्टर जो हैं वो कंसंट्रेट करने के लिए, यानी एक जगह पे लाइट ले जाने के लिए पेशेंट के, जैसे कि आँख नाक कान वगैरह में अगर उनको एग्जामिन करना है, देखना है, तो अपने हेड में एक मिरर लगाते हैं और जिससे कि लाइट रिफ्लेक्ट होकर के उनके एक जगह पे जाता है और उनको दिखता है। और इसका यूज हम लोग करते हैं कहाँ पे, तो हमारा जो डिश एंटीना होता है, टीवी डिश एंटीना, उसमें भी कनकेव सरफेस का यूज होता है। अब किस तरीके से हम लोग फोकल लेंथ कनकेव मिरर का आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, तो करेंगे क्या कि एक कुछ दूरी पे हम लोग किसी ऑब्जेक्ट को रखेंगे कनकेव मिरर में, और उसके बाद देखेंगे कि कहाँ पे इमेज फॉर्मेशन होता है। तो इमेज फॉर्मेशन जिस जगह पे होगा वही उसका फोकस होगा, तो थोड़ी दूरी पे रखना है, मतलब कि उस मिरर का जो कर्वेचर होगा उससे भी ज़्यादा दूरी पे, तो हमें ऑब्टेन जो होगा इमेज वो होगा कहाँ पे, फोकस पे। तो यहाँ कुछ समरी दिया हुआ है जिसमें कि सब बताया हुआ है कि कहाँ पे होगा। अब कनकेव मिरर का यूज, तो कनकेव मिरर का यूज हम लोग सेविंग मिरर में के रूप में भी करते हैं जब हमें लार्जर इमेज चाहिए अपने फेस का। कनकेव मिरर का यूज डेंटिस्ट लोग करते हैं दांतों के बड़े बड़े, मतलब उसका बड़ा इमेज देखने के लिए। और कनकेव मिरर का यूज टॉर्च में रिफ्लेक्टर के तौर पे होता है, हेडलाइट में होता है और सर्च लाइट में होता है, क्योंकि पावरफुल बीम ऑफ लाइट ये प्रोड्यूस करता है। कनकेव मिरर का यूज डॉक्टर्स अपने हेड मिरर के तौर पे करते हैं जब उनको एग्जामिन करते रहते हैं। कनकेव डिशेज का यूज हम लोग टीवी डिश एंटीना में करते हैं, क्योंकि हमारा जो सिग्नल है वो बहुत दूर से आता है और उसको एक जगह से हमें लेना होता है, कम्युनिकेशन सेटेलाइट से आता है। और लार्ज कनकेव मिरर का यूज हम लोग सोलर एनर्जी को एक जगह कंसंट्रेट करने के लिए करते हैं और इसका यूज हम लोग सोलर फर्नेस या फिर सोलर कुकर जो रहता है उसके लिए यूज करते हैं बड़े-बड़े कनकेव मिरर का। तो यहाँ तो हो गया कनकेव मिरर का यूज। अब इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स हैं और कुछ क्वेश्चंस हैं, प्रॉब्लम्स, उसको सॉल्व कर लेना है। अब नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होगा वो है कि sign convention of spherical mirror, यानी कि किधर के साइन को हम पॉजिटिव लें, किसको निगेटिव लें। तो अब हमें देखना क्या है कि जो भी डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट लाइट होगा, यानी कि लेफ्ट से राइट की ओर अगर हम जाएँगे तो उस पोजीशन को हमें पॉजिटिव लेना है। उसके बाद प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर वाले को हमें लेना है पॉजिटिव और प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे को हमें लेना है निगेटिव। और इंसिडेंट लाइट का जो डायरेक्शन है वो पॉजिटिव डिस्टेंस पे है, यानी कि अगर कनकेव मिरर का देखा जाए तो कनकेव मिरर के बिहाइंड का जो, जो लेंथ होगा उसको हम पॉजिटिव लेंगे और उसके फ्रंट के लेंथ को हम लेंगे निगेटिव। तो इनको करते हुए अब यहाँ पे कुछ हम लोग देख लेते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट कंक्लूजन पे हम पहुँचे कि क्या होगा कि जब भी कनकेव मिरर में हमारा जो इमेज फॉर्म होगा तो राइट साइड में अगर होगा तो डिस्टेंस को हमें पॉजिटिव लेना है, यानी कि इमेज डिस्टेंस को हम लोग भी से शो करते हैं और पॉजिटिव होगा जब राइट साइड में बने, मिरर के राइट साइड में। और जब भी इमेज जो हो वो फ्रंट ऑफ मिरर बने, यानी मिरर के सामने बनेगा, यानी लेफ्ट साइड बनेगा, तो इमेज डिस्टेंस को हमें निगेटिव लेना होगा। अब कन्वेक्स मिरर है उसमें इमेज डिस्टेंस जो है वो हमेशा पॉजिटिव होगा क्योंकि उसमें हमेशा बिहाइंड द मिरर ही बनता है। और फोकल लेंथ जो है कनकेव मिरर का वो हमेशा निगेटिव होगा क्योंकि वो फ्रंट ऑफ द मिरर होगा, यानी लेफ्ट साइड में होगा। और कनकेव कन्वेक्स मिरर का जो फोकल लेंथ होगा वो पॉजिटिव होगा क्योंकि वो बिहाइंड द मिरर होता है जो कि राइट साइड में होता है। अब हाइट जो है वो पॉजिटिव लेंगे हमेशा ऑब्जेक्ट का क्योंकि वो अबव द प्रिंसिपल एक्सिस होगा, और इमेज का जब वो बिलो द प्रिंसिपल एक्सिस होगा तब निगेटिव, और जब अबव द प्रिंसिपल एक्सिस होगा यानी कि वर्चुअल और इरेक्ट के केस में हम पॉजिटिव लेंगे और रियल और इन्वर्टेड के केस में हम निगेटिव लेंगे। तो इस तरीके से साइन कन्वेंशन समझ में आ गया। अब मिरर फार्मूला होता क्या है, तो ये जो मिरर फार्मूला है वो रिलेशनशिप हमें बताता है इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और फोकल लेंथ के बीच में। तो ये होता क्या है कि one by image distance plus one by object distance is equals to one by focal length, यानी one by V plus one by U is equals to one by F. तो ये हो गया हमारा मिरर फार्मूला। अब नेक्स्ट जो है वो linear magnification produced by mirror. Mirror जो है वो कितना मैग्निफिकेशन कर रहा है, यानी कि जो हमारा ऑब्जेक्ट बन रहा है वो बड़ा है, मतलब हमारा जो इमेज फॉर्म हो रहा है ऑब्जेक्ट के बाद वो ऑब्जेक्ट से बड़ा है या फिर ऑब्जेक्ट से छोटा है, इसको हम फार्मूला से कैलकुलेट करेंगे जिसको कि हम कहते हैं लीनियर फार्मूला। तो लीनियर, लीनियर फार्मूला जो लीनियर मैग्निफिकेशन जो है, तो मैग्निफिकेशन को हम लोग डिफाइन कैसे किए हैं, तो ये जो है वो रेशियो होता है height of image upon height of object, यानी कि ऊपर में हम रखेंगे हाइट ऑफ इमेज और नीचे में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, और इसको लिख सकते हैं M is equals to H two by H one या फिर H I by H O, H I यानी हाइट ऑफ इमेज और एच ओ जो है वो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से भी हम कर सकते हैं। अब हमारा जो एच वन है यानी कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जो है वो हमेशा पॉजिटिव होगा, क्योंकि ये कहाँ रहता है, तो ये रहता है हमेशा अबव द प्रिंसिपल एक्सिस। और वर्चुअल के केस में हमारा हाइट ऑफ जो इमेज है वो पॉजिटिव होगा वर्चुअल और इरेक्ट के केस में, और अगर रियल इमेज बन रहा है तो हाइट ऑफ जो हमारा ऑब्जेक्ट होगा वो निगेटिव होगा। तो इस तरीके से हमारा जो मैग्निफिकेशन होगा वो प्लस साइन होगा कब, जब इमेज जो है वो वर्चुअल और इरेक्ट है, यानी इमेज जब वर्चुअल और इरेक्ट रहेगा तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो मैग्निफिकेशन हुआ है वो पॉजिटिव है, यानी कि जो इमेज बना है वो लार्जर बना है किसके कंपेयर में, तो ऑब्जेक्ट के कंपेयर में। और यदि हमारा जो मैग्निफिकेशन है वो माइनस साइन है तो इमेज जो है वो रियल और इन्वर्टेड बना है। तो इस तरीके से हम समझ सकते हैं। अब कन्वेक्स मिरर है तो कन्वेक्स मिरर में जब भी हमारा इमेज फॉर्म होगा तो जो मैग्निफिकेशन होगा वो होगा क्या कि कनकेव मिरर में जो मैग्निफिकेशन होगा वो या तो less than one equal to one या मोर देन वन हो सकता है, लेकिन कन्वेक्स मिरर में जब भी होगा तो वो स्मॉलर देन द ऑब्जेक्ट, यानी linear magnification produced by convex mirror is always less than one, यानी हमेशा वन से छोटा ही रहेगा। किस केस में, तो कन्वेक्स मिरर के केस में। लेकिन कनकेव मिरर के केस में वो लेस देन वन भी हो सकता है, इक्वल टू वन भी हो सकता है और मोर देन वन भी हो सकता है। अब लीनियर मैग्निफिकेशन को एक और कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं मैथमेटिकली कि मैग्निफिकेशन जो होता है वो होता है ratio of image distance by object distance with negative sign, यानी माइनस साइन के साथ अगर किया जाए तो इमेज डिस्टेंस को वी से और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को हम लोग यू से शो करते हैं। तो इमेज डिस्टेंस अगर हमारा राइट साइड में बना है यानी वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बना है तो इसको हम पॉजिटिव लेंगे और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तो है वो हमेशा हमारा निगेटिव ही रहेगा। तो इस तरीके से जो दोनों हमारा लीनियर मैग्निफिकेशन था उस फार्मूले को हम एक साथ रिलेट कर सकते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, H two by H one is equals to minus V by U. तो इस तरीके से कनकेव मिरर से रिलेटेड जो भी न्यूमेरिकल्स हैं वो सारे के सारे सॉल्व हो जाएंगे। और कन्वेक्स मिरर में भी सेम यही फार्मूला का यूज हम लोग करते हैं। अब जो नेक्स्ट होगा वो होगा हमारा कन्वेक्स मिरर के द्वारा कैसे कैसे इमेज फॉर्म होगा और किस किस रूल से हम कन्वेक्स मिरर में इमेज को फॉर्म कर सकते हैं। तो जो रे ऑफ लाइट है जो पैरेलल आएगा प्रिंसिपल एक्सिस के, वो क्या होगा कि यहाँ रिफ्लेक्टेड होगा और जब उसको हम पीछे ले जाएंगे रिफ्लेक्टेड रे को तो वो अपीयर टू मीट होगा फोकस पे। उसके बाद सेकेंड रूल जो है, जो भी ray of light centre of curvature पे अपीयर टू मीट होगा वो उसी पाथ पे बाउंस बैक हो जाएगा, यानी वैसे ही लौट जाएगा। और जो parallel to the principal axis आएगा हमारा, या फिर जो फोकस पे आकर के मीट करते हुए दिखेगा, वो होगा क्या कि parallel to the principal axis reflected हो जाएगा। तो ये थर्ड हो गया रूल। और फोर्थ रूल जो है कि जो पोल से होकर के आएगा इंसिडेंट, वो पोल से ही फिर सेम एंगल बनाएगा प्रिंसिपल एक्सिस से और वो रिफ्लेक्टेड होकर के वापस चला जाएगा। तो formation of image by convex mirror क्या होगा कि इसका जो प्रॉपर्टी होगा, जब कन्वेक्स मिरर से इमेज फॉर्मेशन होगा तो जो होगा हमारा इमेज वो बिहाइंड द मिरर होगा, पोल और फोकस के बीच में। हमारा ऑब्जेक्ट कहीं भी हो, हमारा ऑब्जेक्ट पोल और इन्फिनिटी के बीच में कहीं भी हो, हमारा जो इमेज बनेगा वो बिहाइंड द मिरर होगा, पोल और फोकस के बीच में वर्चुअल होगा, इरेक्ट होगा और ऑब्जेक्ट के साइज से छोटा होगा। तो जैसे कि हम लोग स्टील के स्पून का जो शाइनिंग साइड रहता है, यानी कि ऊपर वाला साइड है, उसमें हम लोग देख सकते हैं जो ऊपर का पार्ट है उसमें कि कैसा इमेज बनता है। अब जो ऑब्जेक्ट है वो अगर इन्फिनिटी पे है तो हमारा जो इमेज बनेगा वो फोकस पे बनेगा, इसमें बिहाइंड द मिरर होगा, वर्चुअल और इरेक्ट होगा और हाईली डिमिनिश्ड यानी बहुत छोटा साइज में रहेगा। और कन्वेक्स मिरर का हम लोग यूज कहाँ कहाँ करते हैं, तो कन्वेक्स मिरर का यूज हम लोग रियर व्यू मिरर के तौर पे करते हैं व्हीकल्स में, जैसे कि कार, ट्रक्स वगैरह में, क्योंकि होता क्या है कि बहुत बड़े एरिया को छोटे जगह में दिखाता है, यानी कम जगह में दिखा देता है कन्वेक्स मिरर, तो इसीलिए इसका रियर व्यू मिरर में हम लोग यूज करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट यूज है इस, अब जो इसका नेक्स्ट यूज है वो हम शॉप में भी करते हैं। शॉप में जहाँ पे ऑनर बैठे हुए रहते हैं वहाँ पे कन्वेक्स मिरर लगा करके रखते हैं, क्योंकि पूरे शॉप का व्यू जो है वो एक ही जगह आ जाए, तो शॉप सिक्योरिटी मिरर के तौर पे भी करते हैं। जब सिक्योरिटी कैमरा नहीं होते थे, सीसीटीवी कैमरा, तब हम शॉप में कन्वेक्स मिरर का ही यूज करते थे। अब कनकेव मिरर का यूज हम लोग रियर व्यू मिरर के तौर पर नहीं कर सकते हैं मोटर व्हीकल में, क्योंकि वो करेगा क्या कि छोटा जो पार्ट है उसी को बहुत दूर तक फैला करके हमें दिखा देगा। अब किस तरीके से हम डिस्टिंग्विश करेंगे कि जो हमारा मिरर है वो प्लेन मिरर है, कनकेव मिरर है या कन्वेक्स मिरर है, बिना उसको टच किए हुए। तो क्या होगा कि हम जो मिरर है उसको अपने फेस के क्लोज लाएंगे तो प्लेन मिरर में जो हमारा इमेज प्रोड्यूस होगा वो सेम साइज का रहेगा, तो हम समझ जाएंगे कि यह प्लेन मिरर है। और अगर वो हमारा कनकेव मिरर रहेगा तो जो इमेज होगा वो बड़ा दिखेगा जब हम उसको अपने क्लोज लाएंगे, और कन्वेक्स मिरर जो होगा उसमें इमेज जो है वो छोटा होगा, तो हम समझ जाएंगे कि ये जो मिरर है वो क्या है, तो कन्वेक्स मिरर है। तो उसके बाद कुछ न्यूमेरिकल्स हैं, या न्यूमेरिकल्स जो हैं वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद अब कन्वेक्स मिरर का तो यहाँ भी सेम फार्मूला है हमारा, उन दोनों तीनों में रिलेशन, यानी कि इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और फोकल लेंथ में, यानी one by view V plus one by U is equals to one by F, इसका भी यूज करेंगे। और मैग्निफिकेशन का भी सेम फार्मूला है यहाँ भी कन्वेक्स मिरर के केस में भी। तो यहाँ से जो न्यूमेरिकल्स हैं वो सारे के सारे सॉल्व हो जाएंगे। तो यहाँ जो आपका चैप्टर था रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट वो समाप्त हुआ। आपको वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करें। धन्यवाद।